Hello guys, welcome to Sagar robotics. तो यार आज की इस वीडियो के अंदर हम इस तरीके का सेम एक गियर बनाने वाले हैं। इस गियर को हम पूरी तरीके से घर की जो चीज़ें होती है उसका इस्तेमाल करके बनाने वाले, और आप भी इसको काफ़ी आसानी से बना सकते हो, वो भी घर की चीज़ें यूज़ करके। और इसको आप कहीं भी gear motor में, टॉय कार में, कहीं पे भी यूज़ कर सकते हो, जहाँ पे आप चाहो उस तरीके से। तो आप ऐसा ही नहीं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो तरीके का गियर आप बनाना चाहते हो उस तरीके का गियर इस मेथड से बना सकते हो। बस आपको वीडियो को पूरी वॉच करना है और स्टेप बाय स्टेप देखना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो गियर है इसके जो टीथ है उसके अंदर काफ़ी सारा कचरा लगा हुआ है। तो इसको हमें सबसे पहले तो साफ़ करना पड़ेगा। ये गियर आपको काफ़ी सारी जगह पे मिल जाएगा, पुरानी टॉय कार के अंदर या किसी D S C gear motor के अंदर या फिर क्लॉक के अंदर, काफ़ी सारी चीज़ों में। और इसको क्लीन करना काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि इसको हम अगर कास्ट करेंगे और इसके टीथ के अंदर अगर कोई कचरा रह गया तो कचरा भी उसके साथ आ जाएगा और गियर अच्छे से नहीं बन पाएगा। तो देखो मैंने इसको काफ़ी बढ़िया से यहाँ पे टूथब्रश के द्वारा क्लीन कर लिया है। तो अब हमें इसके ऊपर कुछ ऐसा मटेरियल डालना पड़ेगा कि जो नरम हो, मतलब ढांचे की तरह हो, ऐसा हार्ड नहीं होना चाहिए, एमसील जैसा हार्ड नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे हमें सबसे सिंपल जो तरीका है वो तो ग्लूगन ही है। तो लेकिन यहाँ पे हमें इसके ऊपर थोड़ा सा Oil डालना पड़ेगा। आप कोई भी Oil डाल सकते हो। तो यहाँ पे मैं कोकोनट Oil का इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो ये काफ़ी आसानी से और इजीली घर के अंदर मिल जाता है। तो इसको आपको काफ़ी बढ़िया से यहाँ पर सारी और लगा देना है और पूरा एक एक टीथ के अंदर आपको लगा देना है Oil को, जिससे कि कहीं पे चिपके ना। और उसके बाद आपको हीट गन, जो हमारी सो, मतलब हॉट ग्लू गन है, उसको काफ़ी ज़्यादा हीट होने देना है, मतलब जो ग्लू है वो एकदम यहाँ पर पतला हो जाना चाहिए। उसके बाद इस तरीके से आपको यहाँ पे इसके ऊपर इस ग्लू को डाल देना है। आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप में एक एक बात समझा रहा हूँ, तो आपको पूरा का पूरा लक्ष्यपूर्वक ध्यानपूर्वक समझ लेना है। अगर आप थोड़ा सी भी गलती कर देते हो तो आपका गियर नहीं बन पाएगा या फिर अच्छे से नहीं बन पाएगा। तो इस तरीके से मैंने इसके ऊपर पूरा हॉट ग्लू डाल दिया है और आपको ध्यान रखना है कि इसके अंदर एयर बबल नहीं आने चाहिए। तो अब ये काफ़ी ज़्यादा मतलब सूख गया है, ठंडा हो चुका है। आपको पूरी तरीके तो यहाँ पे देखो ये अच्छे से निकल चुका है। अब इसका जो Oil है एक्स्ट्रा का, इसको हम यहाँ पे क्लीन कर लेते हैं और आपको इस तरीके से धीरे धीरे यहाँ पे इसको रिमूव कर लेना है। यहाँ पे हमने HotGlue इसीलिए लगाया था क्योंकि ये थोड़ा फ्लेक्सिबल होता है। अगर हम एमसील लगाते हैं तो इस तरीके से कास्ट नहीं हो पाएगा। तो इस तरीके से आपको अच्छे से इसके अंदर से जो व्हील है उसको निकाल लेना है और देख लेना है कि जो ढांचा है हमारा, जो हमारा कवर है, ये अच्छे से बना है कि नहीं। अगर कोई टीथ टूट जाते हैं, कुछ हो जाता है तो फिर ये अच्छे से काम नहीं आएगा। तो इसलिए अब इसके अंदर हमें फिर से Oil डालना है, क्योंकि इसी के अंदर हम गियर बनाने वाले। तो इतना तो आपको समझ आ ही गया होगा। तो अब यहाँ पे इस तरीके से आपको अच्छे से Oil लगा देना है जिससे कि इसके अंदर चिपके ना।
और उसके बाद यहाँ पे आपको कोई भी रुई या फिर कपड़े का टुकड़ा लेना है और इसको क्लीन कर लेना है। जो एक्स्ट्रा का Oil है वो अगर टीथ के अंदर जम जाता है तो ये अच्छे से बन नहीं पाएगा। तो उसके बाद यहाँ पे मैंने Backing Soda ले लिया जो कि किचन के अंदर यूज़ होता है। तो ये मैंने इस तरीके के बोतल के अंदर भर दिया है जिससे कि ये डालने के अंदर आसानी हो। तो अब यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, मतलब कंफर्म कर देता हूँ कि ये जो Backing Soda है वही है। आपको पता होगा कि Backing Soda के ऊपर अगर हम नींबू डालते, लेमन डालते तो ये इस तरीके से फॉग के तरीके से, मतलब इस तरीके से हो जाता है, फोम की तरीके से। तो देखो आप देख सकते हो कि ये इस तरीके से यहाँ पे हो रहा है। तो अब यहाँ पे इस तरीके से आपको थोड़ा सा बेकिंग ले इसके अंदर डाल देना है और उसके बाद यहाँ पे इसको थोड़ा अच्छे से इस तरीके से पीट लेना है जिससे कि ये सब दूर एक जगह जैसा एक सार का हो जाए। उसके बाद यहाँ पे आपको जो हमारी Fevikwik है वो ले लेनी है और इसके ऊपर दो तीन बूंद डाल देनी है और उसके बाद देखना रिएक्शन। और इस तरीके से यहाँ पे जो है आपको फिर से Backing Soda डालना है थोड़ा सा। और अगर ये थोड़ा बहुत तो हीट होता है ये रिएक्शन, क्योंकि ये रिएक्शन हो रहा है इसके अंदर, तो तो आपको घबराना नहीं है। अगर थोड़ा बहुत स्मोक भी आता है तो आपको घबराना नहीं है, कुछ भी नहीं होने वाला है। थोड़ा बहुत स्मोक देता है जो कि रिएक्शन होता है इसकी वजह से। तो अब इस तरीके से आपको अच्छे से जो हमारा सोडा है, Backing Soda है, उसको इसके अंदर डाल देना है। अगर आपको Backing Soda नहीं मिलता तो आप इनो का भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन Backing Soda काफ़ी ईजिली मिल जाता है और दस रुपये का पैकेट आता है और काफ़ी बड़े साइज का आता है, काफ़ी ज़्यादा Backing Soda उसके अंदर होता है। तो आप एक Backing Soda के पैकेट के अंदर दस रुपये के अंदर कितने सारे गियर बना सकते हो कि मैं बता भी नहीं सकता इतने ज़्यादा। तो अब इसको हम सूखने देने की तो कोई ज़रूरत नहीं है, जल्दी तभी के तभी सूख जाता है। उसके बाद यहाँ पे आपको तो अब हम यहाँ पे इस गियर को यहाँ पे इस जो ढांचा हमने बनाया था उसके अंदर डाला था उसमें से काफ़ी इजीली निकाल सकते हैं। तो ये तो सूख चुका है क्योंकि ये Fevikwik है तो जल्दी डालते ही सूख जाता है रिएक्शन होते। तो इस तरीके से आपको इसको धीरे धीरे निकाल लेना है। धीरे धीरे मतलब ये काफ़ी मजबूत हो जाता है, वैसे टूटेगा नहीं, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत इसका जो टीथ है वो तो थोड़ा सा नाजुक हो सकता है, तो इसलिए आपको थोड़ा सा धीरे से निकालना है। और हमने Oil लगाया था जिसके कारण काफ़ी इजीली निकल भी जाता है। और ये जो एक्स्ट्रा का जो हमारा सोडा है जो भी कुछ है, जो अब तो ये प्लास्टिक बन चुका है, तो इसको आपको यहाँ पे तोड़ देना है। तो इस तरीके से आपको इसको पहले निकाल लेना है और उसके बाद आपको इसको फिनिशिंग देनी है जिससे कि ये गियर की तरह यूज कर सको। तो यहाँ पे आपको दो सौ बीस नंबर का सैंड पेपर ले लेना है और उस सैंड पेपर के ऊपर इस व्हील को काफ़ी ज़्यादा इस तरीके से घिसना है। मतलब इसके जो नीचे की साइड में जो भी कुछ लगा हुआ है एक्स्ट्रा का प्लास्टिक जो भी कुछ है उसको हम यहाँ पे घिस के क्लीन कर लेते हैं। तो देखो मैंने इसको थोड़ा सा सैंड पेपर के ऊपर घिसा, मतलब थोड़ा ज़्यादा ही घिसा, और उसके बाद आप देख सकते हो कि इसके जो टीथ है वो कितना बढ़िया हो चुके हैं। और ये जो ऊपर के टीथ है ये थोड़े बहुत इधर उधर हो चुके हैं क्योंकि इसके अंदर जो है एयर बबल आ चुका था। तो ये इसमें कोई दिक्कत नहीं थी, ये जो हमारा हमने मोल्ड बनाया था, जो भी कुछ ढांचा बनाया था, इसी के अंदर वैसा हुआ था।
तो अगर आप दो तीन बार इसको ट्राई करते हो, इस ढांचे को अगर परफेक्टली बना लेते हो एक बार, तो आप उसका यूज करके दस बीस पचास सौ जितने चाहे उतने गियर इस ढांचे से बना सकते हो। बस एक बार आपको परफेक्ट ढांचा बना लेना है। लेकिन वैसे भी हमें ये जो ऊपर की पुली है उसका कोई काम नहीं है, जो नीचे के टीथ है उनका अभी फ़िलहाल काम है। तो इसको हमें बीच के अंदर से एक छेद करना पड़ेगा। तो मैंने आपको बता दिया कि आप किस तरीके से डबल जो गियर है उसको भी बना सकते हो। सिंगल गियर के अंदर तो कोई दिक्कत नहीं आती, लेकिन ये डबल पुली वाला है तो एक बार आपको थोड़ा बहुत दो तीन बार ट्राई करना पड़ेगा वो जो ऊपर का है मोल्ड है उसको बनाने का। तो अब देखो इसके अंदर छेद भी हमने कर दिया है, छेद आपको बिल्कुल बीच में करना है। और देखो टीथ जो है वो ओरिजिनल गियर है और हमने बनाया गियर कितने बढ़िया से यहाँ पे मैच कर रहे हैं एक दूसरे के साथ, और काफ़ी बढ़िया ये जो है यूज मतलब हम इसको यूज कर सकते हैं और काफ़ी हार्ड भी है। तो अब यहाँ पे मैंने इस तरीके से इसको कार्डबोर्ड के ऊपर लगा दिया है जिससे कि मैं आपको दिखा सकूँ कि ये कैसे घूम रहा है। तो देखो ये हमारा एक homemade gear है और एक मार्केट वाला गियर है। तो आप देख सकते हो कि जो homemade gear है वो भी कितना बढ़िया से वर्क कर रहा है, जैसे मार्केट वाला गियर है वैसे ही वर्क कर रहा है। और जो टीथ है वो काफ़ी बढ़िया यहाँ पर आ चुके हैं। तो गाइज यार यकीन है आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में किसी और प्रोजेक्ट के साथ।